एर कंडीशनिंग की खोच रोम के राजसी जलसेतों से जो ताप मान को नियंतरित करने के लिए इमारतों के माध्यम से पानी का संचार करते थे प्राचीन दक्षिन पूर्व एशियाई सभ्यताओं के परिश्कृत डिजानों के लिए जैसे की अंकोर वाट जैसी संरचनाओं में पानी की सुविधाओं और प्राकृतिक वेंकिलेशन का सरलोप योग मानवता ने लंबे समय से गर्म गर्मी को कम करने और रहने योग्य वातावर्ण बनाने के तरीकों की तलाश कर रही है हालाकि बीसवी सदी की शुरुवात तक ऐसा नहीं हुआ था कि विलिस कैरियर के अभूत पूर्व नवाचारों के साथ एयर कंडीशनिंग में सच्ची क्रांती आई थी उनके आविशकार ने न केबल हमारे रहने और काम करने के तरीके को बदल दिया बलकि अर्बों डॉलर के उद्योग की नीम भी रखी जो हमारी आधुनिक दुनिया को आकार दे रहा है समय के साथ यात्रा पर हमारे साथ जुड़े क्योंकि हम शीतलन तकनीकों की समरिध तानेबाने को उजागर करते हैं प्राचीन सभ्यताओं की सरलता की खोज करते हैं और हमारे दैनिक जीवन पर कैरियर के नवाचार के परिवर्तनकारी प्रभाव की खोज करते हैं प्राचीन तकनीकों से लेकर कैरियर की दूरदर्शी सफलताओं तक शीतलन प्रोध्योगी की के विकास और मानव आराम और कल्यान पर इसके गहरे प्रभाव को देखें मुद्दा एक प्राचीन ज्यान रोम और दक्षन पूर्व एशिया प्राचीन रोम की चिलचिलाती गर्मी में बढ़ते तापमान से निपटने के लिए नवीन समाधान तयार किये गए थे रोमन जो अपनी इंजिनेरिंग कोशल के लिए प्रसिद्ध हैं अपने घरों की दिवारों के माध्यम से एकवाडक्स से पानी को सरलता से पंप करते थे इस विधी ने पानी के वाशपी करण के शीतलन प्रभाव का उप्योग किया प्रभावी धंग से इंडोर तापमान को नियंत्रित किया और दमनकारी गर्मी से राहत प्रदान की। इसी तरह दक्षिन पूर्व एशिया की उशनक्ति बंधिय जलवायू में सभ्यताओं ने भीशन परिस्थितियों से निपटने के लिए अपने स्वयं के तरीके विक्सि कर लिया, जिसके परिणामस्वरूप इंडोर तापमान में उलेखनिय कमियाई। प्राचीन रोमन और दक्षिन पूर्व एशियाई, लोगों द्वारा नियोजित इन प्रारंभिक लेकिन प्रभावी तक्निकों ने उन सिभ्धानतों के लिए आधार तयार किया जो अंत् देंगे। वाश्पी करण के शीतलन प्रभाव की समझ और तापमान विनियमन के लिए एक माध्यम के रूप में पानी के उप्योग ने शीतलन प्राध्योगिकी में बाद की प्रक्ति का आधार बनाया। इस प्रकार ये प्राचीन प्रथाय मानविय सरलता और पर्यावरन ये चुनोतियों के सामने आराम की स्थाई खोज के प्रमान के रूप में काम करती हैं। आर्ध्रता में उतार चढ़ाव रंग मुदरन पर कहर बरसा रहा था। कैरियर ने एक समाधान इंजिनियर करने के मिशन पर काम शुरू किया। इंजिनियरिंग और थर्मोडाइनामिक्स में अपनी विशेशग्यता के आधार पर कैरियर ने एक प्रारंभिक एर कंडीशनिंग प्रणाली विक्सित की। जो हवा को ठंडा और डिहुमिडिफाई करने के लिए नोजल छिड़काव का उप्योग करती थी। प्रांभ में मशीनरी को ठंडा करने के लिए नियोजित, कैरियर की नवीन तक्नीक ने आरामदायक इंडोर वातावर्ण बनाने में व्यापक अनुक्रयोगों के लिए आधार तयार किया। कैरियर की वैग्यानिक सफलता ने न केवल एक विशिष्ट और योगिक आवश्शक्ता को संबोधित किया, बलकि विभिन सेटिंग्स में एर कंडीशनिंग को व्यापक रूप से अपनाने का मार्ग भी प्रशस्त किया। उनके अग्रणी कार्य ने मानव कल्यान और दक्षता को बढ़ाने में नियंत्रित इंडोर जलवायू की परिवर्तनकारी शक्ती का प्रदर्शन करते हुए। आराम और उत्पादक्ता के एक नए युग की शुरुवात की। मुद्दा तीन मानव सुविधा का विस्तार, न केवल मशीनरी, बलकि लोगों के आराम को बढ़ाने की क्षमता को पहचानते हुए, कैरियर की एर कंडीशनिंग इकायों ने कार्यालियों, पोटलों और अस्पतालों जैसी व्यावसाइक इमारतों में अपना रास्ता बना लिया, इंडोर ताप मान और आर्धरता के स्तर को विन्यमित करने की क्षमता के साथ, एर कंडीशनिंग ने इन स्थानों को आराम के स्वर्ग में बदल दिया, जिससे रहने वालों को गर्मी के महीनों की भीशन कर्मी और दमनकारी आर्धरता से बचाया गया डॉट, एर कं एर कंडीशनिंग की व्यापक स्विकृती में एक महत्वपूर्ण कदम साबित हुआ, जो विभिन निक्षेत्रों में व्यक्तियों के कामकाजी और रहने के माहौल को बढ़ाने में इसके महत्व को प्रदर्शित करता है, डॉट, केवल आराम से परे, एर कंडीशनिंग को व्यापक रूप से अपनाने का गहरा आर्थिक प्रभाव था। और सामाजिक उन्नती को भी उत्प्रेरित किया। कठोर तत्वों से राहत प्रदान करके और निर्बाध उत्पादक्ता को सक्षम करके, एर कंडीशनिंग दुनिया भर में समुदायों की भलाई और समरिध्धी में सुधार के लिए एक अनिवार्य उपकरण बन गया है। मुद्दाचार शोधन और वैश्विक प्रभाव 1922 में कैरियर की नवाचार के प्रती प्रतिबधता नई उचायों पर पहुँच गई जब उन्होंने लॉस एंजिल्स थेटर में एक परिश्कृत एयर कंडीशनिंग सिस्टम स्थापित किया। जिससे इंडोर जलवायू नियंतरन के लिए एक नया मानक स्थापित हुआ डॉट इस इंस्टॉलेशन की सफलता ने कैरियर के द्रिश्टिकोन को आगे बढ़ाया। एयर कंडीशनिंग के क्षेतर में अग्रणी के रूप में उनकी विरासत को मजबूत किया। इसके वजनिक स्थानों तक कैरियर के सिस्टम ने एक अमिट छाप छोडी है जिससे दुनिया भर में लोगों के रहने। ये सी उद्योग में सबसे आगे बना हुआ है, जो हमारे दैनिक जीवन में आराम और सुविधा का अनुभव करने के तरीके को आकार देता है। गुनवत्ता, विश्वसनियता और स्थिर्ता के प्रती अपनी निरंतर प्रतिबधता के माध्यम से कैरियर कॉर्पोरेशन द तरीके को हमेशा के लिए बदल दिया है। की रक्षा करने में एक महत्वपून उपकरन बन जाता है। शोध से पता चलता है कि एर कंडिशनिंग गर्मी से संबंधित बीमारियों से मृत्यु दर को 40 प्रतिशत तक कम कर सकती है, जो अत्यधिक गर्मी के जोखिम के प्रतिकूल स्वास्थ्य प्रभावों को कम करने मे इसकी महत्वपून भूमिका को उजागर करती है। पर तनाव को कम करने मे भी महत्वपून भूमिका निभाता है। गर्मी से संबंधित बीमारियों और चोटों को रोक कर एर कंडिशनिंग आपात कालीन कक्षों और अस्पतालों पर बोज को कम करने में मदद करता है। यह सुनिश्चित करता है कि संसाधनों को अन्य महत्वपून स्वास्थ्य देखभाल आवश्चक्ताओं को संबोधित करने के लिए निर्देशत किया जा सकता है। मुद्दा पांच आराम से परेलाब एर कंडिशनिंग को व्यापक रूप से अपनाने से ऐसे लाब हुए हैं जो केवल आराम से कहीं अधिक हैं जिससे सार्वजनिक स्वास्थ्य पर महत्वपून प्रभाव पड़ा है खासकर अत्यधिक गर्मी वालेक शेत्रों में। मुद्दा है डौट शोध से पता चलता है कि एर कंडिशनिंग गर्मी से संबंधित बीमारियों से मृत्यु डर को 40 प्रतिशत तक कम कर सकती हैं जो अत्यधिक गर्मी के जोखिम के प्रतिकूल स्वास्थ्य प्रभावों को कम करने में इसकी महत्वपून भूमिका को उजा जैसी कमजोर आबादी के बीच डौट इसके अलावा अपने ततकाल स्वास्थ्य और उत्पादक्ता लाभों के अलावा एर कंडिशनिंग हीट वेव और चरम मौसम की घटनाओं के दौरान स्वास्थ्य देखभाल प्रणालियों पर तनाव को कम करने में भी महत्वपून भूमिका निभाता है गर्मी से संबंधित बीमारियों और चोटों को रोक कर एर कंडिशनिंग आपात कालीन कक्षों और अस्पतालों पर बोज को कम करने में मदद करता है यह सुनिश्चित करता है कि संसाधनों को अन्य महत्वपून स्वास्थ्य देखभाल आवश्यक्त तक आराम और कल्यान की खोज में मानव सरलता और द्रिड़ता के प्रमान के रूप में खड़ा है पूरे इतिहास में व्यक्तियों और समाजों ने गर्मी के महीनों की दमनकारी गर्मी और उमस से निपटने के तरीकों की तलाश की है जिससे तेजी से परिश्कृत शीतलन प्रद्योगिकियों का विकास हुआ है. आज जब हम अपने घरों, कारिस्थलों और सार्वजनिक स्थानों पर वातानुकुलित हवा का आनंद ले रहे हैं तो उन अग्रदूतों के योगदान को स्विकार करना आवश्चक है जिन्होंने आधुनिक एर कंडिशनिंग सिस् को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है. जैसे ही हम एर कंडिशनिंग की यात्रा पर विचार करते हैं। पिरासत का सम्मान करके और नई तक्नीकों और प्रथाओं को अपना कर हम यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि एर कंडिशनिंग के लाब आने वाली पीडियों के लिए हमारे आराम, स्वास्थ्य और जीवन की गुनवत्ता को बढ़ाते रहें।